हेलो दोस्तों, आज मैं आपको गंवार की फली की पंजाबी कढ़ी बताने जा रही हूँ। दोस्तों, ये बेसन से नहीं बनाई है, ये मैंने गेहूँ के आटे से बनाई है। बेसन दोस्तों किसी किसी को गैस करता है, सेट नहीं होता है, इसीलिए आप इस तरह की कढ़ी बनाइए। गेहूँ के आटे के साथ में दोस्तों बहुत टेस्टी बनेगी और बहुत हेल्दी भी रहेगी। ये दोस्तों गंवार की फली है, सीज़न है, बहुत अच्छी आ रही है, उससे मैंने बनाई है। थोड़ी सी खट्टी है और मसालेदार है। दोस्तों इसका स्वाद बहुत अच्छा है। आइए मैं आपको इसको बताना शुरू करती हूँ। इसके लिए दोस्तों मैंने ढाई सौ ग्राम गंवार की फली ली, जिन्हें मैंने उनके साइड से छिलके हटाकर मनपसंद आकार में काट लिया है। आप छोटा भी काट सकते हैं दोस्तों, मैंने ये मीडियम साइज़ में काटी है। अब मैंने दोस्तों कुकर में चौथाई गिलास पानी के साथ में इसको एक सीटी देकर उबाल लिया है। दोस्तों आप इसको स्टीम भी कर सकते हैं। ये हम इसलिए करते हैं जिससे हमारी सब्ज़ी का स्वाद भी बरकरार रहता है दोस्तों, और बहुत जल्दी भी बन जाती है। आप इस तरह अपनी गवार की फली तैयार कर लीजिए। ढाई सौ ग्राम दोस्तों दही है, उसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के स्पून जो होते हैं हमारे खाने वाले, वो गेहूँ का आटा डाल दिया है। दोस्तों इसमें मैंने पानी ऐड नहीं किया है, सिर्फ दही में गेहूँ का आटा डाला है दोस्तों। अगर दही बहुत घट है तो आप उसमें चौथा गिलास पानी मिला दीजिए। मथनी की सहायता से एक इसका मैंने स्मूथ बैटर तैयार कर लिया है। देख लिया है कि इसमें कोई गांठ वगैरह ना रह जाए। आइए दोस्तों हम फटाफट अपनी गवार की फली वाली कढ़ी बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में मैंने एक छोटा चम्मच तेल लिया है। तेल जैसे ही गर्म हो गया उसमें मैंने आधा चम्मच जीरा डाला और चौथाई चम्मच दोस्तों राई डाल दी है। राई और जीरा दोनों डालने से स्वाद बहुत अच्छा आता है, इसीलिए आप दोनों डाल दीजिए। एक चम्मच दोस्तों मैंने इसमें अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट डाल दिया है। आप चाहें तो दोस्तों इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। अब हमारी जो स्टीम की हुई दोस्तों गवार की फलियाँ थी उसको मैंने अपनी कढ़ाई में डाल दिया है। कढ़ाई में डालने के बाद में इसमें दोस्तों हम अपने मसाले ऐड करेंगे। मसालों के लिए दोस्तों मैंने सबसे पहले आधा चम्मच लाल मिर्च डाला है। अगर हरी मिर्ची बहुत तीखी थी दोस्तों तो आप लाल मिर्ची थोड़ा कम डाल दीजिए। चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर है दोस्तों, चौथाई चम्मच इसमें मैंने गरम मसाला डाला है। ये मेरा होममेड गरम मसाला है। इसकी रेसिपी दोस्तों आप मेरे पेज पर देख सकते हैं। अब मैंने करछी की सहायता से अपने मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। गैस जो है दोस्तों वो मीडियम पर ही है। हमारी उबली हुई है दोस्तों गंवार की फली। अब मैंने जो बेसन था हमारा वो इसमें मैंने डाल दिया है, दही और आटे का जो बैटर था दोस्तों हमने इसमें बेसन का उपयोग नहीं किया है। अब करछी की सहायता से जल्दी से मैंने उसको मिला दिया। जैसे ही दोस्तों पाँच मिनट के बाद एक उबाल आ गया, मैंने उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। अगर आपको लगता है कि आपका बहुत गाढ़ा है तो आप थोड़ा पानी मिला सकते हैं, वो आपके दही पर डिपेंड करता है। अगर बहुत घट्ट दही है दोस्तों तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तड़का रेडी किया है। थोड़ा सा आधा चम्मच घी में राई डाली है और तीन हरी मिर्ची डाल के, चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाल के, चार पाँच चम्मच फिर दोस्तों गैस बंद करके मैंने उसमें पानी डाला। इस तरह दोस्तों मैंने अपनी कढ़ी का तड़का लगा दिया। अगर आपको हींग का स्वाद पसंद है तो आप इस पर हींग का तड़का भी लगा सकते हैं। दोस्तों आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको मेरी बिना बेसन वाली गेहूँ के आटे से बनी गंवार की फली वाली जो कढ़ी है वो कैसी लगी। दोस्तों अपनी कढ़ी को एंजॉय कीजिए। Thank you.